संसद परिसर में संविधान की कॉपी लाने पर राहुल गांधी ने मोदी और शाह पर बोला हमला। राहुल ने कहा कि पीएम मोदी और अमित शाह का संविधान पर हमला हमें बर्दाश्त नहीं, इसीलिए हमने संविधान को लेकर शपथ लिया। सिर पर लाल टोपी, गले में लाल गमछा और हाथों में संविधान की किताब लिए सपा नेता akhilesh yadav सभी सैंतीस सांसदों के साथ पहुंचे संसद भवन। अयोध्या से बीजेपी को हराने वाले अवधेश प्रसाद का हाथ पकड़ साथ ले गए संसद भवन। संसद भवन में मोदी के शपथ ग्रहण के दौरान राहुल गांधी, akhilesh yadav ने हाथों में संविधान उठाकर मोदी का किया विरोध प्रदर्शन। कांग्रेस नेताओं ने कहा कि ये देश संविधान से चलता है, न कि किसी की तानाशाही से। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान के शपथ ग्रहण के दौरान संसद भवन में विपक्षी नेताओं ने किया विरोध प्रदर्शन। विपक्षी नेताओं ने जोर जोर से लगाए शेम शेम और नीट नीट के नारे। लोगों ने कहा कि इसे शपथ नहीं, इस्तीफा देना चाहिए। संसद सत्र से पहले प्रधानमंत्री मोदी ने इमरजेंसी का किया जिक्र। मोदी ने कहा कि 50 साल पहले 25 जून न भूलने वाला दिन है। इसी दिन संविधान को पूरी तरह नकार दिया गया था, भारत को जेल खाना बना दिया गया था। मोदी के 25 जून वाले बयान पर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी से पूछा सवाल। खड़गे ने कहा कि देश को उम्मीद थी कि संसद सत्र के पहले दिन प्रधानमंत्री नीट और अन्य परीक्षाओं में पेपर लीक जैसे महत्वपूर्ण मुद्दों पर बोलेंगे, लेकिन उन्होंने मौन साध लिया। यूपी में आरओ और एआरओ के पेपर लीक मामले में एसटीएफ ने किया बड़ा खुलासा। एसटीएफ के मुताबिक परीक्षा का पेपर भोपाल की प्रिंटिंग प्रेस से हुआ था लीक। एसटीएफ ने छह को किया गिरफ्तार, जिनमें तीन है बीटेक पास। अयोध्या में करारी हार के बाद बीजेपी सरकार ने अयोध्या वासियों से दिखाई नाराजगी। सरकार और प्रशासन ने किया पांच बड़े बदलाव। एरो सिटी पर लगाई रोक तो फ्लाईओवर का प्रस्ताव भी किया कैंसिल, साथ ही वीआईपी कल्चर को किया खत्म। नगीना से निर्दलीय जीत हासिल करने वाले सांसद चंद्रशेखर आजाद ने संसद भवन के बाहर कही बड़ी बात। चंद्रशेखर ने कहा कि मैं उनकी आवाज हूं जिन्हें इंसान नहीं जानवर मानकर सामाजिक आर्थिक आधार पर कुचला गया है। आकाश आनंद ने फिर से मायावती का उत्तराधिकारी बनाए जाने पर कहा, करोड़ों दलित बहनों के सपनों को साकार करने वाली बाबा साहेब के मिशन को समर्पित आदरणीय बहन मायावती जी का आशीर्वाद मिला। उन्होंने जो जिम्मेदारी दी है उसे पूरे जी जान से निभाऊंगा। तो दोस्तों ये हैं आज की तमाम बड़ी खबरें। इसी तरीके की और खबरें देखने के लिए आप ulta chasma uc को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।